आलू परवल की बहुत ही चट्पटी मसालेदार सब्जी वह भी विल्कुल हल्वाई श्टाइल और इस सब्जी को हम बहुत ही सिंपल तरीक के से बनाएंगे लेकिन खाने में ये बहुत ही लाजवाब होगी तो चलिए आज की सुपर टेश्टी रेस्प्री को बनाना सुरू करते हैं तो मैंने यहाँ पे 100 ग्राम परवल लिए हैं आप अपने हिसाफ से इसकी कॉंटिटी कम या ज़्यादा कर सकती हैं तो परवल को मैंने अच्छे से वाश कर लिया है अब हम इसका जो उपर वाला पार्ट है इसको हम हलका सा चाकू से छील लेंगे इसे हम छीलन से नहीं छीलेंगे वरना इसका ज़्यादा पार्ट निकल जाएगा इसको बिल्कुल हलका हलका सा ये छीलना है तो हम इसे इस प्रकार से चाकू से छील लेंगे यह देखे ज्यादा इसका छिलका नहीं निकला वस हलका-लका सा यह निकला है और यह देखे बिल्कुल clean हो गया बस इसी प्रकार हमें सभी परवल को छील लेना है तो लिजिए हमने सारे परवल को इसी परकार छील लिया है तो छिलिए अब हम इसे cut करते हैं तो पहले हम परवल को 20 से इस प्रकास से कट करेंगी और फिर हम इने एक टुकडे की दो-दो टुकडे करेंगी यानि हम एक परवल की चार टुकडे करेंगी बस इसे हम ज्यादा छोटा नहीं करेंगे बस इतने बड़े-बड़े इस टुकडे हमें करना है अगर आप इसकी cutting अपने तरीके से करना चाहेते हैं तो आप उस प्रकास से भी कट कर सकते हैं इस प्रकार से मैंने सभी परवल को cutting कर लिया है अब हम इने साइट में रख देंगे और हम लेंगे यहाँ पे 3 medium साइज की आलू को मैंने पहले चील के अच्छे से वाश कर लिया था अब हम एक आलू लेंगे उसको 20 से कट करेंगे और फिर एक भाग कट करेंगे और फिर इस प्रकार से हम इसके मीडियम साइज के टुकड़े कर लेंगे ना ही हमें ज़्यादा छोटे करना इनके टुकड़े और ना ही ज़्यादा बढ़े करना है बस इस medium size के यह टुकड़े करके रखना है तो इस प्रकार से मैंने सभी आलो को कट कर लिया है अब हम इन्हें भी side में रख देंगे और फिर हम लेंगे यहाँ पे दो medium size के बारी कटे हुए प्याज इनको हमको बारी कट करना है तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक chopper ले लिया है इस पे हम इसको chop करेंगे और फिर हम डालेंगे इसमें एक इंच अद्रक का टुकड़ा और 10-12 कलिये लहसुन की डालेंगे और अब हम इसे बंद करके बारी कट कर लेंगे अगर आप चाहिए तो इसने चाकू से भी कट कर सकते हैं लेकिन इससे के आओकर नहीं थोड़ा जल्दी हो जाता है काम चाकू से करने में थोड़ा देर लगती है इसको तीन से चार बार चलाने के बाद अब हम इसका धक्कन हटा देंगे और आप देख सकते हैं विल्कुल बारीक चौप हो चुका है हमारा प्याज, अद्रक और लेसुन तो इसे हम एक कटोरी में निकाल लेंगे अब हमें एक पेश्ट तयार करना है तो इसके लिए हम एक निक्सी का जार ले लेंगे फिर हम डालेंगे इसमें एक बड़ा साइज का टमाटर और दो हरी मिर्च जिसको मैंने बीच से तोड़ दिया था और अब हम इसका एक पेश्ट बना लेंगी तो ये देखे पेश्ट हमारा बन चुका है तो इसको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे तो अब हम इस टमाटर के पेश्ट को रख देंगे साइड में और फिर हम एक गोल बनाएंगे तो इसके लिए हम एक कटोरी लेंगे और इस कटोरी में हम डालेंगे आदी छोटी चमट हल्वाई जैसे लाने के लिए हम डालेंगे इसमें आदी छोटी चमट कश्मीदी लाल मिर्च पाउडर इससे सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा और फिर हम डालेंगे इसमें आजी छोड़ी चमज गरम मसाला और अब हम डालेंगे इसमें पानी और पानी डालने वाद मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें हम साइड में रख देंगे जिसे ही मसाले हमारे अच्छे से फूल जाएं तो लीजे सबजी बनाने की हमारी सारी तयारिया हो चुकी है तो चलिए आप चलते हैं गहस की तरफ तो गहस पे हम रख देंगे एक कड़ाई और फिर हम डालेंगे इसमें सर्फसों का तेल तो तेल यहां पे मैंने पांच बड़े चमश डाला आए और तेल डालने के बाद अब हम इस तेल को करेंगे गरम गरम तेल होगा तो इसकी कच्ची कच्ची स्मिल नहीं आएगी और यह खाने में भी अच्छा लगेगा तो तेल अच्छे से गरम हो चुका है तो अब हमने जो परवल की पीसेस किये थे ना उसको हम इसमें डाल देंगे और इन्हें इस प्रकार चलाते रहेंगे जब तक इन परवल का उपर का भाग हलका सा ब्राउन नहों जा तब तक इन्हें पकाना है तो फ्रेंज अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए फ्रेंज में अपने और बेल हाइकान को जरूब क्लिक कीजिए जिसे की मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेस्टन आपके मुंबाइल में सब से उपर आएगी तो आप देख सकते हैं परवल हमारे अच्छा से पक चुके हैं और इनके उपर एक हलकी सी कोटिंग सी हो गई है ब्राउन कलर की तो चली अब हम इने एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो यहां पर मैंने एक जाली वाला बरतन लिया है इससे हम इसे निकाल है और इतने में यह पक चुके हैं तो अब हम उसी तेल में डालेंगे आलू आलू को डाल के भी हम इने फ्राई करेंगे अगर आपने परवाल की सब्जी इस तरीके से नहीं बनाई है तो एक वार इसे बना कर देखिए यकीन मानिए यह सब्जी आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी और आप जब भी बनाएंगे तो आप इसी तरीके से बनाना पसंद करेंगी तो इस प्रकार से चलाते हुए हमें एक से दो मिनट लग गए आलू को पकाने में और आप देख सकते हैं इसके उपर हलकी सी ब्राउन ब्राउन कोटिंग हो गई है तो चलिए इने भी हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो इस प्रकार से हमने सभी आलू को एक प्लेट में निकाल लिया हैं और आप देख सकते हैं बहुत ही किस्पी और बहुत ही टेश्टी हमारे आलू बनके तियार हुए है तो अगर आपके कढ़ाई में तेल ज्यादा है तो आप इसे थोड़ा हटा सकते हैं तो अब हम डालेंगे इसमें कुछ खड़े मसारत यहां पर मैंने दो तेज पत्ता आधर चमस खड़ा जीरा एक दाल चीनी का टुकड़ा तीन से चार लॉंग और एक बड़ी लाची लिया है और इनको इसमें डालने बाद अच्छे से पका लेंगी तो जीरा चटकने लग जाएंगे और अच्छे से पकेंगे नहीं तो आप देख सकते हैं पे आज में बहुत ही अच्छी खुस्बू आने लगी है यानि यह पहुत ही अच्छे से पक चुके हैं तो चलिए अब हम डाल देते हैं इसमें टमाटर और हरी मिर्ची का पेष्ट और इसे भी अच्छे स मिलाते हुए हम एक मिनट तक पका लिए तो इस सब्जी में हमने कुछ अलग से मसाले नहीं डाले हैं और आप देख सकते हैं घर के यह कुछ मसालों से हमने यह सब्जी को बना के तयार किया है और यह बहुत ही तेश्टी सब्जी हमारी बन के तयार होगी तो इस प्रकार से हमने इने टमाटर को भी अच्छे से पका लिया है तो चलिए अब हम डालते हैं इसमें मसाले तो जो हमने मसालों को विंगो के रखा था उसको हम इसमें डाल देंगी और इने चलाते हुए पकाएंगी गैस को हमें धीमी ही रखना है जिसे मसाले हमारे जलेना और बढ़िया से पक जाएं मसालों को हम जितने ही अच्छे से पकाएंगे यह सबजी उतनी ज्यादा बढ़ियां बनेगी अब हमारे मसाले बढ़ियां से पक चुके हैं इन्होंने तेल भी छोड़ दिया है तो अब हम डाल देंगे इसमें एक छोटा चमश कश्टूरी मीथी इससे सबजी म बिल्कुल हलवाईज वाला टेस्ट आता है और इसे भी इस प्रकाश चलाते हुए बढ़ियां से पका लेंगे तो हमारे मसाले लगबख सभी बढ़ियां से पक चुके हैं तो अब हम इसमें फ्राइ की हुई सबजी आइड करेंगे तो यहां पर हम डालेंगे पहले परवल और फिर हम डालेंगे इसमें फ्राइ की हुई आलू और इन्हें हम मसालों में अच्छे से मिक्स करेंगे जिसे की सबजियों में मसालों की कोटिंग हो जाएं अगर आपको आलू और परवल की सूखी सबजी पसंद है तो आप इसमें पानी न डालें इसमें और इसमें नमक डालके इसे ढखके दीमी आच में तीन से चार मिनट के लिए पका लें और फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करें यह सबजी सूखी भी बहुत ही अच्छी लगती है लेकिन हमें यह सबजी हलकी सी रसेदार बरानी है तो इसलिए हम डालेंगे इसमें पानी तो पानी यहां पर मैंने बिल्कुल गरम लिया है गरम पानी डालें से सबजी और वी ज्यादा अच्छी बनती है तो पहले ही यहां पर मैंने आदा ग्लास पानी डाला है और फिर तो अब हम इसमें डालेंगे नमक, नमक आप अपने सौधन साथ डाल सकते हैं, मैंने या पर एक छोटा चमर्ज नमक डाला है, और नमक डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और अब हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे, बस हमें इसे ढखके, तीन से चार मि हो चुकी है तो चलिए अब हम कड़ाई का ठकन हटा देते हैं और आप देख सकते हैं कितनी लाजवाब सब्जी हमारी बनके तयार हुई है बिल्कुल हल्वाई जैसी लग रहे यह देखने में और खाने में भी यह बहुत ही अच्छी है तो चलिए अब हम सब्जी को और भी स पर टिश्डी बनाने के लिए इसमें डालेंगे बिल्कुल बारी कट्टा हुआ हरा धनिया हरा धनिया डालने के बाद हम इसे करेंगे अच्छे से मिक्स और फिर हम गैस को बंद कर देंगे तो चलिए अब हम इसे बिल्कुल हल्वाई जैसा सर्व करते हैं तो इसके लिए हमने एक प्लेट ले लिए हैं और इस प्लेट में हम इसे सर्व करेंगे तो लीजिए बहुत ही लाजवाब बिल्कुल हल्वाई स्टाइल हमारी सूपर टेस्टी आलो परवल की सबजी बनके तयार हो गई है तो मैंने इसे सर्व किया है गर्मा गर्म पूरियों के साथ आप इसे पराठे या राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं अगर आपको मेरी आज की ये रेस प्रसंदा है तो वीडियो की नीचे जो लाइक कब टरने से जरूर क्लिक करें चैनल को सस्क्राइब करें और वीडियो को जदा से जदा शेयर करें अब हम मिलते हैं एक नई रेश्पी के साथ तब तक के लिए बाई बाई